वर्जबायट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है केमसी हैं सिटी एंड केमसी कैंसर इंस्टिट्यूट उत्री भारत का आधुनिक्तम सुविधाओं से योगत चिकित सा संस्थान बागपत रोड मेरट यूपी मुखिया योगी आधितिनाथ ने आज मेरट में कोरोना से निमटने के तैयारी की मंदिक शमिक्षा की सियम ने लोगों से कोरोना गाइडलाइन के प्रती जागरुक रहने का आखवान करते हुए कहा कि कोरोना की पहली लहर का यूपी ने बख़ू भी डटकर सामना किया है अब कुरोना की तीसी लहर का रपभी डटकर सामना करने के लिए यूपी ने अपनी तयारे तेज कर दी हैं तमाम व्यवस्थाओं को और दुरुस्त किया जा रहा है आई देखते हैं मीडिया से क्या कहा मुख्य मंत्री योग्यातित दिनाथ में करोना महमारी के खिलाब देश की जो लड़ाई चल लई है आदने प्रधान मंत्री पिके मार्क दर्सन में इस सदी के सबसे बड़ी महमारी से पुरा देश और पुरी दुनिया जूज रही है भारत में फर्स्ट वेब का मुकाबना पुरी मजबूती के साथ किया और शेकिंड वेब वरतमान में हम सब के सामने चुनोती देते वे खड़ी है देश के अंदर सबसी बड़ी आबादी का राज्य होने के लाते उत्तर प्रधेश पुरी मजबूती से इस लड़ाई को लड़ रहा है फर्स्ट वेब में अदने प्रभान मंत्री जे ने कुछ मंत्र दिये थे परोना से लड़ने के लिए कि टिपल ट्री पर हमें ध्यान देना पड़ेगा प्रेस टेस्ट एंड ट्री और लियन एक्रेसिक पैंपेंड के मात्यम से हम इस लड़ाई को बहुत मजबूती के साथ आगे बढ़ा सकते हैं कि अस लत में या संका भ्यक्त की थी दिसे सक्क्यों ने कि उत्तर प्रृदेश में है the active case एक लाक से ज्यादा जाएंगेThe हysz में और उत्तर प्रदेश में एक्टिप कीश केíस हुआ शणब सभी. कि 6077 002 पर म्यंतित कई ती और फर्स्ट वेप में जो यहां पर प्रकिदिन आने वाले तो मैक्सिमम केस थे वह साल अजार दोसों तक पहुंचे थे सेकेंड वेप जब आई महराश्ट के अंदर दिल्ली के अंदर जब पॉस्टिविटी बहुत जादा बढ़ गई तो दुनिया के विशिशक्यों ने देश के भी विशिशक्यों ने आसंका व्यक्ति की कि महराश्ट और दिल्ली के इस्तिती थे उत्तर प्रदेश को आबादी का सबसे बढ़ राज्य है इसकी क्या इस्तिती होगी और नौने आसंका देख्टी की थी कि 25 अप्रेल से लेकर कि 10-15 मही के बीच में एक लाग केस प्रसिदिन उत्तरप्रदेश में आएंगे और एक्टिब केस वह घट करके अब आए हैं एक लाग किर्शट हजागतर यानि हम लोगों ने पिछले 15 दिनों के अंदर एक्टिब केस एक लाग 47,000 से अधिक एक्टिब केस उत्तरप्रदेश के अंदर कम हुए हैं फस्ट वेब में ऑक्षिजन कितनी आउसिक्ता नहीं थी लेकिन सेकंड वेब में ऑक्षिजन की आपूर्ति कई गुना जावाब बढ़ी लोगों ने डिमांड की ऑक्षिजन की दिश्टे पहली बार बेस के अंदर ऑक्षिजन एक्सप्रेस भारत सरकार के स्वयोग से चले इयर फोर्स के जहाजों के माद्यम से ऑक्षिजन के टैंकर भेजे जाते थे वहां से पेन के माद्यम से मंगाई जाते थे और आज हम लोगों ने हर जन्पत में सर्पलस ऑक्सिजन तक उपलग्द कराने में इस दोड़ान हम लोग सफल रहे हैं लेकिन फ्यूचर की आउसिट्टा को ध्यान में रख कर हैं ऑक्सिजन आत्मनिरब़ता की दिस्ते अकेले मेरट मंडल के अंदर 35 नए ऑक्सिजन प्लांट लगाने की करवाई वरतमान में चल लई है और जिसमें अकेले मेरट जन्पत में 10 ऑक्सिजन प्लांट वरतमान में जिन पर या तो कारे प्रारम हो चुका है या जिन पर कारे होने जा रहा है जिससे आने वाले समय में यहाँ की मेडिकल कॉलेजेज, हॉस्पिटल और सीएस्टीज में ज्यादा तरको हम लोग ऑक्सिजन की दिश्टे आत्मनिर्भर कर सकेंगे और बाहर से आक्सिजन लाने की आउस्पिता नहीं पड़ेगे इस ख़बर में आज इतना ही आप देखते हैं फर्स्टवाइट.टीवे नमस्कार